नमस्कार, शामदरिक विज्ञान के इस अंक में आपका पुनो स्वागत है दोस्तों मैं हूँ भासकरानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्त रेखा का ये अंक, सामदरिक विज्ञान का ये अंक अपनी ही पसंदीदा यूट्यूब के चेनल गो ब्लोक्स में एक सुन्दर सी मेल हतेरी, आप पुरुष जातक है और आपकी रियल हतेली आज मेरे सामने विवेचना के लिए आई हुई है देखेगा, थोड़ समझने की कोशिस करिएगा जो हमारी ये इंडेक्स की फिंगर होती है जिसको हम हिंदी में तरजनी की उंगली कहते है इसके नीचे वाला जो ये भाग होता है ये होता है गुरू का परवत ब्रस्पती जी का परवत, जुपिटर का माउंट इसे कहते है ये हमारी हतीली में बैटने वाले पर्थम आचारे होते हैं चाए हमारी कुंडली हो या चाए हमारी हतीली हो उसमें दो आचारे बैटते हैं दो गुरू बैटते हैं और ये जो जुपिटर है, ब्रस्पती है ये हमारी हतीली में बैटने वाले परथम गुरू है, परथम आचारे हैं ये रिशियों के भी गुरू हैं और देवताओं के भी गुरू हैं इसलिए गुरूओं में इनका सबसे आधरनिया सबसे उच्च अस्तान माना जाता है हमारी जीवन में जो धर्म है अध्यात्म है ये उसको प्रभावित करते हैं सिक्षा का छेतर है इंजीनियरिंग का छेतर है चिकित्सा का छेतर है मेनेजमेंट का छेतर है बानिज़्या का छेतर है कानून का छेतर है राजनीती का छेतर है उन छेतरों में इनका दखल होता है और जो ये हमारा अंगोठा है इसके नीचे का जो ये भाग है इसको हम बीनस का माउंट कहते हैं सुक्र का परोत कहते हैं ये हमारी हतेली में बैठने वाले सेकंड आचारे होते हैं ये दैत्य गुरु है दैतों की दानवों के गुरु है लेकिन गुरु है गुरु होने की क्वालिटी इनके अंदर है और ये आपके जीवन के सुक को दिखाते हैं लगजरी को दिखाते हैं दैत्य गुरु होने की साथ साथ ये भगवान सिब के गण है और हमारे जीवन में सुक का कारक है चाहे किसी भी परकार का सुक हो सुक्र के बिना सुक नहीं मिल पाता है और देखेगा जैसे इस आतेली में देव गुरु ब्रेस्पति सुन्नर और पुष्ट अच्छी खासी इ जो है सुन्दर है पुष्ट है और गुरु और सुक्र किसी भी ब्रेक्ति की हतीली में बली हो इस प्रकार से तो कहना ही क्या ऐसे ब्रेक्ति का चेहरा देख कर ही कोई भी उसकी तरप आकरसित हो जाता है ऐसे ब्रेक्तितों को यह उभारती है चाहे वो महिला हो या पुरस ह हो इनका चेहरा इस प्रकार से होता है कि कोई ही भी देख कर के उनकी तरफ आकर्षित हो जाएगा धीरी धीरे ऐसे लोगों की जो मुस्कान हो डेपलप होती है जबरदस्त रूप में और ऐसे जो जातक हैं जातिकाएं हैं औरों को अपनी तरप आकर्षित करने वाले होते हैं और दूसरा अगर हमारी हतेली में ये गुरू ब्रेस्पति सुक्र बीनस ये दोनों में इसी प्रकार से बलाबल की इस्तिति में हो और हतेली की रंगत धीरे धीरे जैंसे आपके आ रही है गुलाबी आउस्ता में आ रही है तो ऐसे ब्रेमी भी होते हैं तो आपके अंदर इन दो गुरूओं के कारण ये गुण अच्छी आउस्ता में दिखाई दे रहे हैं शांदार आउस्ता में दूसरी बात देखेगा आप अपनी हतेली की बड़ी सांदार तरीके से देखेगा आपकी हतेली का जो आकार है यहां पर ये आकार आइताकार किसम का बन रहा है ये सांदार है मनी ऐसा कार्या आपके लिए सोटेबल होगा जिसमें बोलने से ज़्यादा काम चलता हो या मस्तिस्क से ज़्यादा काम चलता हो ऐसा कार्या आपके लिए ज़्यादा सोटेबल होगा तरक्की देने वाला होगा और काम्याबी उसमें आप अच्छी पाएंगे दूसरा जिस कार्या में सारिरिक मेहनत की बहुत ज़्यादा जरूरत होती हो ऐसे कार्य में तरकी या काम्याबी ज़्यादा नहीं दिखाई दे रही है दूसरा जिग्यासु प्रवर्ति आपकी जिवन में बनी रहेगी सकारात्मक सोच आगे चल कर हावी होती हुई दिखाई दे रही है और इसका लाब भी आपको प्राप्त होगा यह आपकी हतीली यहाँ पर बता रही है एक और चीज देखेगा आपके हतीली में दो चीजें बहुत ज़्यादा भिन दिखाई दे रही हैं जो अच्छी नहीं मानी जाती एक तो ध्यान से देखेगा आपकी हतीली में इस प्रकार से चिन्न आ रहे हैं आपकी हतेली में इस प्रकार से देखेगा और ये ठिक इस प्रकार से आपकी हतेली में चिन्न आते होई दिखाई दे रही है ये ठिक इस प्रकार के चिन्न है और धीरी धीरी आप देखेंगे इस प्रकार के चिन्न आ रहे हैं ये ठिक पहले इस चीज़ को देखें, क्या बता रही है, आपके जिवन में राहु का मारक प्रभाव चल रहा है, राहु नेगेटिब अवस्ता में बैठा हुआ है, जिसी सारे ग्रोहों के जो सुब फल है, उनका हरन कर रहा है, उनको आप तक नहीं पहुँचने दे रहा है, और सबसे पहले मुश्किल ये दे रहा है, कि कदम कदम पर आपको इसकी उजो से मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है, पैसे रुपे को लेके, रोटी रोजगार को लेके, आजिविका को लेके, हर जगा आपको उतार चड़ाव जहलना पड़ रहा है, आपका राव खरा पैसा कितना भी आजाए आपके पास खरबो रुपया भी आजाए आप फूटी कोडी तक नहीं बचा पाएंगे उल्टा करजे में डोप जाएंगे ऐसी इस्तिति को ये प्राप्त कर रहा है आपके हाथ में आया हुआ काम को छीन रहा है जैसे हाथ में काम आ गया सब कुछ ठ इस्तितिया है ये राव खतम करता हो दिखाई दे रहा है और सूर्य पे इसका जबरदस्त प्रवाव पड़ रहा है फिर क्या हो रहा है देखेगा जीवन काल में लगात्तार उल्जन दे रहा है आपको उल्जहा के रख रहा है सम्मान तो आता है पैसा भी आता है लेकिन साथ साथ में प्रेसानिया भी आ जाती है और ऐसी इस्तिति को ये पैदा कर रहा है कि आपकी प्रेसानिया जैसे बरतमान में खतम नहीं हो रही है आपका तनाव जैसे खतम ही नहीं हो रहा है और आप प्रेसानियों से मुक्ति नहीं ले पा रहे हैं इस प्रकार की चीजों को ये दे रहा है दूसरा ये आपकी जो है करियर और धन की रेखा ये एका एक हिर्दे रेखा पे मिलके जा रही है तूट तूट के आगे बट रही है राहो का प्रभाव से गरसित है इसका मतलब आपकी जीवन में पित्रदोस है निश्चित्रोस से और पित्रदोस होने के कारण जो करियर का मामला है जो धन का मामला है उस करियर और धन के मामले में इस्टेबलिटी नहीं आ रही है अस्ताई तो नहीं आ रहा है और भाग्योदय बहुत दूर चला जाता हुआ दिखाई दे रहा है इन सब चीजों का मैं उपाई दूँगा तीसरी चीज देखेगा जो हात में है मैं एक्चुल आपको दिखा के बता रहा हूँ ऐसे नहीं कि कलपनाओं के मद्य बता रहा हूँ रैखाओं को दिखा रहा हूँ ठीक है न? और उस प्रकार से आपसे बात करता हो दिख रहा हूँ अब देखेगा ध्यान से मैं कभी भी हतेली में जो लोग जो है श्याय से पोत के भीजते हैं पाउडर से पोत के भीजते हैं वो हाथ नहीं देखता हूँ क्योंकि उसमें जो नेचुरल तरीके की लकीरे हैं हतेली की रंगत है वो नहीं दिखाई देती है तो फलादेश जो होता है क्यों लकीरों के आदार पे फला देश करना कोई बड़ी बात नहीं होती है इसके रंगत को देखेगा इसमें जो रेखाएं किस रूप में हैं किस रंग में हैं क्या कह रही हैं इस प्रकार से हम देखते हैं तो अगर आपके मन में कोई संसय है और आप ये चाहते हैं कि बस हमारी हतेली में हर रेखा देखे और श्याई से देखे तो मैं इस प्रकार का बिसलेशन नहीं कर पाता हूँ ठीक है ने अब आपकी हतेली में एक चीज़ देखिएगा और नहीं वो फलित होता है रेखाओं का जाल बन रहा है और जब रेखाओं का जाल हमारी हतेली में बनता है तो ये प्रैक्टिकल रूप में हमारे जिवन पर इसका असर होता है ये बहुत ज़्यादा प्रभाव देता है और सबसे पहला प्रभाव ये हमारे मन पर हमारे मस्तिस्क पे देता है हमेशा उलजहन की इस्तिती क्रेट करता है ये कन्फ्यूजन में रखता है विक्ति को और दुबिदा में डालता है और जो उसकी निरणे लेनी की ताकत है वो खतम हो जाती है विक्ति डिसीजन नहीं ले पाता है कि मुझे क्या करना चाए किस तरब जाना चाए किस प्रकार का काम करना चाए किस फिल्ड में मुझे जाकर फाइदा होगा ये डिसीजन नहीं ले पाता है दूसरा दूसरा इसका प्रभाव आपकी आर्थिक सेहत पे पड़ता है जवर्दस्त रोप में ऐसे में आर्थिक रोप से ये चीजे आपको बीमार बनाती है आपके पास धन का आगमन तो होता है लेकिन आप धन का संचाई नहीं कर पाते हैं तुरंत खतम हो जाता है ऐसे लोगों के हतेली से धन टिकता नहीं है और ब्यक्त को ये दरिद्रता की और ले जाती है तीसरा इसका प्रेक्टिकल प्रभाव आपके रिस्तों पे पड़ता है चाहे वो दामपत्य जीवन का रिस्ता हो चाहे वो परिवार का रिस्ता हो चाहे वो कुटुम का रिस्ता हो उन रिष्टों का जो चरम सुक्का भोग है उसके आगे प्रस्तितियां खड़ी हो जाती है चौथा इसका जो प्रभाव है कहीं न कहीं आपकी सेहत पे पड़ता है आपकी स्वस्त्य पे पड़ता है चाहे वो मानसिक स्वस्त्य हो चाहे वो सारेरिक स्वस्त्य हो उसमें बिकार आने बैठ जाते हैं और पांचवाँ और सबसे तीवर और सबसे बड़ा प्रभाविस का आपकी डिफलपमेंट और आपकी प्रोग्रेश पे पड़ता है जो आपका सपलता का अस्तर होता है वो घटने बैठ जाता है वो सपलता का अस्तर आपका उस प्रकार का ओज़स्व में नहीं रहता है जिस प्रकार से उसने रहना चाहिए था अब सबसे पहले आपने क्या करना है कि सबसे पहले इन पाँच आयामों को अच्छी आउस्ता में लाना है जिस से जीवन जो है आपका एक प्रकास्मा ये इस्तिति में आए एक सांदार व्यक्तित्तों को प्राप्त करें और धन धन्य से आप संपूर्ण इस्तिति में आ जाए तो इसके लिए क्या करना है दो चीजे आपको करनी हैं दियान रखें प्रणायाम है योगा है और दूसरा है आपका बनस्पति अश्टनान ये दो चीजे निश्चित रूप से आपको करना है और अभी चमतकार नहीं होगा ये भी ध्यान रखेंगा कम से कम आठ से दस मेहने के बाद आपको जिवन में परिवर्तन आना दिखने बैठ जाएगा और प्रेक्टिकल रूप में दिखाएगा जादूई तरीकी से जिवन में बदलाव दिखने बैठ जाएगा लेकिन ये वो उसकी उपनिर्भर करेगा आप दिव्या, योग ध्यान किरिया और बनस्पति अश्नान सही से करते हैं कि नहीं करते हैं ये इसके उपर डिपेंड करेगा अब देखेगा आपने जो है पहला सवाल पूछा है मैं किस छेतर में अपना करियर ठीक कर सकता हूँ दो परवत आपके सांदार हैं, दोनों गुरु हैं अगर हम आपके ब्रस्पति परवत को देखते हैं तो ये बता रहा है चाहे सिक्षा का छेत्र हो चाहे इंजीनियरिंग का छेत्र हो चाहे चिकित्सा का छेत्र हो या मैनेजमेंट का छेत्र हो या बानिज्जा का छेत्र हो या कानून का छेत्र हो इन छेत्रों में चाहे आप अपना काम करें चाहे आप नोकरी का प्रियास करें इन छेत्रों में आप अगर करियर बनाएं तो आपके लिए बेहतरीन रहेगा अच्छा रहेगा दूसरा नहीं तो आप अगर देखें आपका सुक्र भी लगबग ठीक इस्तिति में है बहुत ज़्यादा चिंताई नहीं देता हो दिखाई देरा मनि खराम नहीं है तो इसका जो है रेडिमीट कपड़ों का ब्यापार है ब्यूटी इंडिस्ट्री है या आप जो है कला के छेतर में अगर रुच रखते हैं तो उस छेतर में भी कहीं न कहीं अच्छा दिखाई दे रहा है अब आप दूसरा सवाल पूछते हैं क्या मैं राजनीत के छेतर में अपना भौश्य बना सकता हूँ राजनीती के लिए हतेली में चारों ग्रहों का मजबूत होना बहुत जरूरी है अच्छे फलित आउस्ता में आना जरूरी है उसमें पहला होता है आपका मंगल ये दोनों मंगल ये दोनों मंगल आपकी हतेली में सांदार है बहुत खूप सुरत है अच्छे परिणाम देते हुई दिखाई दे रहे हैं तो इनकी तरब से आपका प्रतिसत मिल रहा है अच्छा दूसरा होता है आपका ब्रस्पती ब्रस्पती आपका बहुत उच्च है अच्छी इस्तिती में दिखाई दिये रहा है इसका लाब मिलता हुआ दिखाई दिये रहा है तीसरा मुख्य ग्रह होता है आपका सूर्य सूर्य आपका अगर देखें तो जहां उर्जा बिहीन है वहीं जो है उल्जन की स्तिती और कनफ्योजन की स्तिती को भी साथ में ला रहा है सूर्य सरकार का कारक है तो सूर्य आपका अच्छा नहीं है तो सूर्य इसपष्ट बता रहा है अगर राजनीति में आपने परवेस भी कर लिया तो सपलता नहीं है किल्यर और चौथा आपका जो ग्रह होता है वो होता है चंद्रमा आपकी हतेली में आपका चंद्रमा अनबैलेंस इस्तिति में है और कोई फल देता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है राजनीति के छेतर में तो राजनीति में परवेस मिल सकता है लेकिन बड़ी सपलता नहीं मिलेगी बहुत अच्छा नहीं दिखाई दे रहा है अगर आप ना जाएं इस छेतर में तो आपके लिए अच्छा रहेगा कोई बहुत ज़्यादा उन्नती नहीं दिखाई दे रही है तीसरा मुझे किसी भी छेतर में सफलता क्यों नहीं मिल रही है उसका दो कारण है एक तो आपके हतेली में राहो मारक भाव में बैठा हुआ है कितना भी बड़ा काम आ जाए आपके पास ये आपके घर से आपके मुह के अंदर से आपका निवाला छीन रहा है किसी भी काम में आपको सफलता नहीं मिल रही है दूसरा आपका सूर्या आपका सूर्या इस इस्तिती में है कि आप कितना भी परियास कर ले आपके परियास सफलता की इस्तिती में नहीं पहुँच पा रहे हैं आप जो मेहनत कर रहे हैं जो परिश्रम कर रहे हैं उसका जो पूरा स्रे है ज आप तक नहीं पहुँच पा रहा है जो क्वालिटी आपके अंदर है जो योगिता आपके अंदर है उस तरह से चीजें उभर कर नहीं आ पा रही है निखर कर के नहीं आ पा रही है और मैं बात करूँ तो एक सहजता से एक सरलता से जो आपको रास्ता मिलना चाहे वो रास्ता नहीं मिल पा रहा है और देखेगा ऐसी इस्तिति में अगर ब्यक्ति ब्यापार में जाता है तो ब्यापार में वो विस्तार, वो फैलाओ, वो नाम, वो यस, ब्यक्ति वो ब्रांड बनकर नहीं उभर पाता है जिसके लिए उसने सारा कुछ दाओं पे लगा के ब्यापार में गया था ऐसी इस्तिति में ब्यक्ति अगर नौकरी भी करता है तो नौकरी में वो ग्रौथ नहीं मिल पाती है जिसके लिए उसने अपने आपको खपा लिया हो और ऐसी इस्तिति होने पर चाहे आपका सारेरिक स्वस्थ्य हो चाहे जीवन की खुसाली हो चाहे जीवन का उत्सा हो चाहे जीवन की उर्जा हो इन चीजों की आपको चिंता करने पड़ती है ये चीजें हमेशा आपके साथ नहीं रहती है आपको दो उपाई करने हैं इसके भी लेकिन इस प्रकार से दूँगा मैं आप सभी उपाई कर भी पाए आपको पता भी नहीं लगे और कहीं न कहीं जो है प्रेक्टिकल रोप में आपको जादोई तरीके से उसका फाइदा भी हो इसके लिए मैं आपको दूँगा एक दिब्य सूर्य किरिया और दूँगा मैं राहो का आपको उपाई अगर आप दिब्य सूर्य किरिया नियमित रोप से करते हैं और जिस प्रकार से मैंने बोला है समय का ध्यान रखते हैं तो निश्चित ही धीरे धीरे आपको इसका फाइदा होगा जीवन के तमाम आयामों पे इसका प्रभाव पड़ेगा जहां आपकी सारिरिक सेहत बेहद अच्छी हो जाएगी वहीं आपका मानसिक संतोलन परफेक्ट होगा और आपका जीवन सहिजता से चलने बैठ जाएगा फिर चाहे सारिरिक स्वच्थे हो जीवन की खुसाहली हो जीवन का उत्सा हो जीवन की ओरजा हो इन चीजों की आपको चिंता नहीं करने पड़ेगी ये चीजे हमेशा आपके साथ रहेंगी तो इस चीज को आप जरूर करिएगा अब आपने जो है मेरे पास धन का आगमन मुझे किस छेतर में सपलता क्यों नहीं मिलती है ये बताया है चौथा आपने लिखा है मेरे पास धन का आगमन होता है और तुरंत खतम हो जाता है क्या कारण है आपकी जीवन में जो सूरे की इस्तिति है और जो हतेली में नगेटिव उड़जा की इस्तिति है इस कारण से आपकी हतेली में पैसा नहीं बचता है और आपकी आर्थिक इस्तिति मजबूत नहीं होती है मेरा भाग्या उदायक कब होगा यार जिस तरों से आपकी हतेली है ये करियर और धन की रेखा है आपको एक लक्षमी का उपाई दूंगा रात्री के समय का वो आपको विद्वत तरीके से करना है दिब्य योग ध्यान के रिया करनी है धाई से तीन साल के बीच में अगर आप देखेंगे तो निश्चित रोप से जो है आपको इसका फाइदा मिलेगा और रेखक कुछ नही है अगर आप ध्यान से देखेंगे ब्रिस्पति से निकल करके कुछ रेखाई जा रही है और इस प्रकार से सूरे पे दो रेखाई जा रही है जो जीवनकाल के फोटी नाइन एर में जबर्दस्त जो है चीजों दे रही है भाग्योदय की इस्तिति बना रही है अगर आप तरीके से उन्नत करते हैं जो उपाय करते हैं तो रहो आपको फोटी नाइन से फिप्टी फोर के बीच में सरकार द्वारा लाब की प्राप्ति करवाएगा यस की प्राप्ति करवाएगा धन की प्राप्ति करवाएगा और आपके कारियों को विस्तार की इस्तिति में ले कर जाएगा अब आप एक सवाल और पोछते हैं आप लिखते हैं मेरे काम हमेशा बनते बनते बिगड़ जाता है जैसे काम बनने के लिए तयार होता है और हाथ में आजाता है तुरंत ही उसी पल वो काम बिगड़ जाता है ऐसा क्यों? राहो के कारण नगेट टिब उर्जा के कारण इन दो चीजों के कारण आपके साथ ऐसा होता है इसका आपको प्रोपर तरीके से उपाई करना है अब चलते हैं हम अन्य चीजों पे ये उंगली पूरी तरोसी जुकी हुई है आपकी मिडिल फिंगर की तरफ मिडिल फिंगर एक सही अनुपात में खड़ी है ये आपकी मेहनती स्वभाव को बता रही है और मानसिक चमता बढ़ने वाली है साथ में अध्यात्मिक चमता भी बहुत अच्छी रहेगी एक जो है स्वाबिमानी बिक्तित्तों के धनी रहेंगे बिबेक बहुत अच्छा रहेगा दूसरों की मदद भी खूब करेंगे नौलेज बहुत अच्छा रहने वाला है भग्या बहुत अच्छा साथ देता हुआ आगे दिखाई दे रहा है नगेटिब उर्जा को ठेक करे ये उंगली पूरी तरों से जुकी हुई है इस तरफ यस पाने की इक्छा नेम्फिम पाने की इक्छा और अपने कारेों में विस्तार पाने की इक्छा बहुत अच्छी रहेंगी इसका लाब होगा दोनों उंगलیاں बराबर है दोनों मिडिल फिंगर से छोटी हैं धन और यसकी बहुत जादा भोक है पैसा और सम्मान आपके लिए बहुत जरूरी हो गया है और इस समया जीवन का मात्र लक्षभी यही आपने धारण किया हुआ है यार यही बना हुआ है यह उंगली पूरी तरों से जुकी हुई दिखा पा रही है मनी मैनेजमेंट कागजों का रख रखाओ एकाउंटबिल्टी फाइलिंग और कम्यूनिकेशन स्किल्स में कमी को दिखा रही है इसको थोड़ा बढ़ा करें तो इसका लाप राप्त होगा सभी उंगलियां जो है यहाँ पे मिडिल फिंगर की तरफ जुकी ऐसे में बिक्ति कई बार दुखी सा हो जाता है ऐसे में बिक्ति की जिवन में कई बार बिक्ति सब कुछ होते हुए भी खुशियों में कमी महसूस करता है यह यहाँ पे दिखाई दे रहा है यहाँ पे अगर देखे एक सुखत जिवन जीने की चाहा बनी हुई है सुखत ज जिस तरो का है, ये बता रहा है कि जो राज नीत है, उसकी तरफ आकरसित रहेंगे। ये आपकी हिर्दय की लकीर है जो धीरे धीरे आपकी महत्व कांचाओं को बढ़ा रहा है बहुत आगे बढ़ने की सोच को दिखा रहा है टॉप लेबल तक पहुँचने की इच्छा को दिखा रहा है और इसके लिए मिहनत भी खोब करेंगे यहां पर इस प्रकार का चिन बता रहा है रहस्य में बिद्याओं की तरब भी आपका आकरसन बना रहेगा और उसकी नौलेज भी अरजन करेंगे बर्तमान समय में क्रियेटिविटी ज़्यादा रहेने की संभावना दिखा रहा है इसका लाब होगा और कलपनाई भी बहुत ज्यादा करेंगे यहां पर इस प्रकार से जो है यह चीजें को दिखा रहा है देखेगा एक बात तो इहां पर दिख रही है कि आप अपने जन्म अस्तान से दूर जाकर ही बहुत बढ़ी तरब की को पाएंगे जन्मción میں रहकर कर बहुत बढ़ी तरक्की को पाना थोड़ सा कठिन रहेगा लेकिन आपको यातराओं का भी बहुत अच्छा लाव मिलेगा यह दिखाई दे रहा है यहाँ पे एक लाइन इस प्रकार से है लेकिन इस लाइन टूटी हुई है जो आपका करियर का मामला है जो आपका धन का मामला है उसमें प्रकार से जाती हुई दिखाई दे रही है यह थोड़ा सा जो है सपलता की और इसार कर रहा मिलेगा बोलने के धंके कारण में पैसा कमाएंगे और ब्यापार भी करेंगे तो लाब होगा लेकिन बड़ा लाब फोटी नाइन से फिप्टी फोर के बीच में दिख रहा है य इवन काल में कहीं न कहीं जो है सुरुवात में या मध्य में देख लें 46 में वर्स तक संगर्स भी दिखाई दे रहा है लेकिन उसके बाद इसी संगर्स से उठकर आप हर सुक को पाएंगे हर सुक का भी भूग करेंगे यह आपकी हतीली की कुछ लकीरे थी सुक्र का परव चिंता भी कर रहे हैं बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं परिश्रम कर रहे हैं तो भी आपकी नजरों से देखें तो अभाव की इस्तिति हैं लाख प्रियास कर रहे हैं सारे साधन होनी के बाब जूद भी जो सुक की अनुभूती होनी चाहिए थी उसमें कमी दिखाई द निम्र मंगल और उच्छ मंगल की इस्तिति देखे तो निश्चित ही यह बहुत अच्छा है प्राकरम बहुत अच्छा रहेगा एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा कैसी भी प्रस्तिति जीवन में आ जाए प्रस्तितियों से नहीं भागेंगे प्रस्तितियों का solution ढोड़नेंगे और उसमें बिजाई प्राप्त करेंगे ये दिखाई दे रहा है ब्रिस्पती बहुत अच्छा है और यहां से लकेरे दिखाई दे रही है जो कहीं न कहीं जो है आपके अंदर की कुछ खूबियों को बता रही है जहां writing skills बढ़ेगी वहीं leadership की quality बढ़ती हुई दिखाई दे रही है आप जीवन में आगे चल कर progress खूब पाएंगे और कहीं न कहीं आपार मान शम्मान की आपको प्राप्ति होने वाली है आपका सनी बहुत अच्छा है लेकिन कभी कभी बे ओजहे की चिंताएं आपके जीवन में आती हुई दिखाई दे रही है या कोई न कोई ओजह पैदा हो रही है इसको ठेक करने के लिए दिब्यय योग ध्यानी के रिया जरूर करे सूर्य हमने पूरी तरों से देख लिया है छोटा काम भी करेंगे तो नेम भिम पाने के इक्षा जादा रहेगी यहाँ पे कुछ लगेरें दिखाई दे रही है जो इस्तितियों को बता रही है कि बुडापे में अपने हाथ का पैसा रहेगा दो-चार भासाओं के ग्याता रहेगा और जो बौदिक अस्तर है वो कहीं न कहीं ब्यापार के तरब जादा जाएगा वाणी की सुद्ता बहुत अच्छी रहने वाली है तन की सुन्दरता भी खूब सूरत रहेगी चंद्रमा हलका अन्बैलेंस है कभी कभी इसकी ओज़ों से मन गड़ बढ़ रहता है मानसिक प्रेशानी कभी कभी ये दे देता है और सुकर के साथ मिलकर थोड़ा सा ज़्यादा बढ़ा लेता है ऐसे में कभी कभी इमोशनली थोड़ा सा प्रेशान हो सकते हैं कभी कभी कारियों में मन नहीं लग सकता है या मन थोड़ा सा कम रह सकता है। और कहीं न कहीं जो है नीन आने में आगी दिकते आ सकती हैं इसलिए जल का सेवन खूप करें भगवान शंकर की पूझा करें। देखा जाए तो मैंने आपकी हतिली का पूरा विस्लेशन करके आपको बता दिया है उपाई निश्चिती में बिदिवत तरीके से लिख करके और आडियो के मादियम से बेज रहा हूं करने की कोसिस करें बहुत अच्छा लाब होगा इस वीडियो में बस इतना ही एक नई वीडियो के साथ मनोपस्तित हूँगा तब तक के लिए नमस्कार